जामुल थाना पुलिस ने जामुल शेत्र में हत्या की एक मामले में तत्परता से कारवाई करती हुए आरोपी विवेक गुपता को गिरफतार कर लिया है। आरोपी ने अपनी पत्नी चित्र लेखा देवांगन की हत्या की है। ने जामुल थाना पुलिस की हिरासत में मौझूद जामुल लक्षमी पारा निवासी हत्या के आरोपी इस युवेक का नाम है। विवेक गुपता जिस पर अपनी पतनी चित्रलेखा देवांगन की हत्या करने का आरोप है। आरोपी और मृत्का का प्रेम विवा दस दिनों पूर्व ही समपन हुआ था। आरोपी विवेक अपनी पतनी के चरित्र पर शक किया करता था। जिसकी वज़ा से आये दिन म्रतका चित्र लेखा से मारपीट भी करता था घटना दिनांग को भी आरोपी ने म्रतका से गंभीर मारपीट की जिससे उसकी मौत हो गई घटना के बाद फरार हुए आरोपी को जामूल पुलिस ने बियर बार से गिरफतार किया आरोपी को सक्त सजा देने की मांग को लेकर जामूल थाने में बड़ी संक्या में लोग एकत्र हुए इस पूरे मामले की जानकारी CSP चावनी कौशलें देव पटेल ने दी यह मामला लश्णी पारा वार्ड नंबर पांच का है जो जामूल थाना चेतरन तक आगा था और इसमें उसके पती विवेक गुपता के द्वारा महिला के उपर उसके चरिते पर सब करते हुए उसके मार पीट करके उसकी हत्या की लेगी जामूल में कहा रहता था अंका विवा का बहुत असा विवा भी 30 तरीक को ही हुआ था और यह लश्णी पार वार्ड नंबर पांच के निवासी थी ती मृत्का के एक रिष्टेदार ने अपनी प्रतिक रिया दी हांसी होना चीए उस लड़के को ताची दुबारा किसी भी के बहन और बेटी के साथ ऐसा नहों हो उसको जाल साजी में फसा कर उसका मडर किया गया है जूता साध्य वाड़ी करके अपना फर्जी उसके साथ रिलेशनसिप चायर करके पूरा उसको मौक की धात उतार दिया है बहराल हत्या के बाद आरोपी विवेक गुपता की गिरफतारी को लेकर जामूल थाना प्रभारी गौरो पांडे के नेत्रितु में थाने के स्टाफ की अहम भूमिका रही ग्रेंड एशियन न्यूस के लिए संजय दुबे